कौशाम्बी से लोकसभा सांसद विनोद सोनकर जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बातचीत के लिए। सर, ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर जो कोर्ट का फैसला आया है उसमें साफ तौर पर कहा गया है कि जो कमिश्नर थे उन्हें नहीं हटाया जाएगा। किस तरह से देखते हैं कोर्ट के फैसले को?
देखिए, देश की न्यायपालिका का सम्मान केवल देश में नहीं है, पूरे दुनिया में भारत की न्यायपालिका के निष्पक्षता पर लोग मानते हैं, उसकी निष्पक्षता को मानते हैं। और जिस प्रकार से निर्णय आया है, निश्चित रूप से न्यायपालिका के निर्णय का स्वागत भी करना चाहिए। और देश सच जानना चाहता है। जो काम आज़ादी के समय हो जाना चाहिए था, आज 75 साल लग गए। देश की जनता सच जानना चाहती है कि आखिर वहाँ पे क्या तथ्य है, और अगर न्यायपालिका के नेतृत्व में ये पूरा सच आता है तो निश्चित रूप से दोनों पक्षों को इसको स्वीकार करना चाहिए। लेकिन कुछ लोग देश में हैं जो तुष्टीकरण की राजनीति, अपने राजनीतिक फायदे के लिए उस समाज को तैयार करने के बजाय उसमें भ्रम फैलाने का काम करते हैं, जो दुर्भाग्यपूर्ण है।
ये भी कहा गया है कोर्ट की तरफ से कि अगर सर्वे टीम को रोका जाता है, कोई रोकता है तो उस पर एफआईआर दर्ज हो।
निश्चित रूप से सरकारी काम में, वो भी न्यायपालिका के नेतृत्व में जो काम हो रहा है, अगर कुछ लोग रोकने का काम करते हैं तो कानून को अपना काम करना चाहिए, और कानून को अगर अपने हाथ में लेता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होना चाहिए। ये भी निर्णय निश्चित रूप से स्वागत योग्य है।
क्या लगता है आपको कि अब सच सामने आ जाएगा ज्ञानवापी मस्जिद का कि आखिरकार अंदर है क्या?
देखिए, केवल ज्ञानवापी मंदिर का विषय नहीं है, विषय है देश में ऐसे कई सच हैं जिसको आज़ाद भारत में लोगों ने अपने राजनीतिक फ़ायदे के लिए, तुष्टीकरण के लिए देश की जनता से छुपाने का काम किया है। चाहे आगरा के ताजमहल की बात किया जाए, वो 22 कमरे क्यों नहीं खुलना चाहिए? वो खुलना चाहिए और उस पर जो सच है देश और दुनिया के सामने आना चाहिए।
सर, लेकिन ताजमहल वाले मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने याचिका को खारिज कर दिया है और फटकार भी लगाया है याचिकाकर्ता को, तो इसके बावजूद भी आपको लगता है कि ताजमहल मामले की जो है सच्चाई सामने आनी चाहिए, आखिरकार अंदर है क्या?
निश्चित रूप से देश की जनता को ये जानने का अधिकार है, हक है कि आखिर सच क्या है। अब न्यायपालिका ने किन परिस्थितियों में, किन कारणों से याचिका को खारिज किया है, ये एक अध्ययन का विषय हो सकता है, ये जांच का विषय हो सकता है, लेकिन देश की जनता ये जानना चाहती है और देश एक लोकतांत्रिक देश में देश की जनता को जानने का अधिकार भी है। लेकिन जिस प्रकार से कुछ राजनीतिक दल और कुछ विशेष लोग अपने राजनीतिक रोटी के लिए, अपने राजनीतिक फायदे के लिए इसका दुरुपयोग कर रहे हैं, वो दुर्भाग्यपूर्ण है।
बहुत शुक्रिया। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि चाहे ज्ञानवापी मस्जिद हो या फिर ताजमहल का मामला हो, सच जनता के सामने आना चाहिए। कैमरा पर्सन रोहित के साथ मैं स्वाति पाठक, Bharat Samachar, Delhi.